अक्सर आपने देखा होगा कि जो आपका Speedometer है, अगर आपने चेक नहीं किया तो चेक कीजिएगा, वो स्पीड ज़्यादा दिखाता है, एक्चुअल में कम होता है। अभी मेरी गाड़ी 80 के आसपास है, जबकि गूगल मैप्स में मैं देख रहा हूँ 74, 75, 77 के आसपास इसकी स्पीड है। तो ऐसा क्यों है? ये Speedometer क्यों एरर शो करते हैं, क्यों ज़्यादा स्पीड शो करते हैं? क्या कंपनीज ये इनको ठीक से नहीं बना सकती? इसका रीज़न एक तो यह है, जैसे जैसे आपके टायर घिसते चले जाते हैं या उनमें हवा कम है या आप दिन के टाइम चल रहे हैं, रात के टाइम चल रहे हैं, ठंड है, गर्मी है, उन सब का असर इस पर पड़ता है। साथ में काफ़ी जगह पर ये गवर्नमेंट्स भी चाहती हैं कि ये स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा शो करे ताकि एक्चुअल में जो स्पीड है वो थोड़ी सी कम स्पीड पर हम चलते रहें। और एक तीसरा रीज़न है, कंपनीज भी खुद चाहती हैं कि वो कभी भी स्पीडो एरर में ना फंसे। अगर कभी किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, वहाँ पर चेक करना पड़ता है ये गाड़ी कितनी स्पीड में चल रही थी, क्या इसका Speedometer शो कर रहा था, तो वहाँ पर वो कम ही रहे, लिमिट से ज़्यादा ना जाए। बाकी आप सब्सक्राइब कर दीजिए, लिमिट से बाहर नहीं जाएंगे।